नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट के लिए सब्सक्राइब करें शिमारू चानल्स अथिक्यों संटेंगे दंगा फसाद करते देंगा फसाद मेरे ने किया उन्लोग ने किया था और जिन लोगों का वोला बाला समझ रहें वो नीज गुंड़ेंगें और पदमाश है वालोश, साली जवान लड़ाती है, रात भर यहां सड़ेगी तो दिमाग ठिकाने आ जाएगा रात भर, नहीं, एक अगेले लड़ी को, रात भर बंद केसे रख सकते हैं, यह जुन्म है यह तो कुछ नहीं, कल सुबा जब मैं तुम्हें शहर की जेल बेज़ूँगा, तो ना जाने वहां तुम्हें कितनी रातें काटनी पड़ेंगा नहीं साब, इसा मत कीजी, मेरी मा शरम से मर जाएगी, मेरी चोड़े चोड़े जोड़े मुझे घर जाने देजी बजटोरे चोड़े जे, मेरी कर्दाने जेची मुझे जेची करेंगी करेंङिflo करेंगी करेंगी कर दो कर दो कर दो कर दो अरे विनोद भाबू आप इस वक्त कैसे तकलीफ की मुझे बला लिया होता इंस्पेक्टर साहब मुझे पता चला कि आपने गाउं की गरीब लड़की को अंदर बंद कर रखा है यह सरासर बे इंसाफी है गरीब अपर जल्म है इंस्पेक्टर साहब यह क्या कह रहे हैं ठाक मेरे लोगों के साथ तो इसने जगड़ा किया है और मेरे लोगों के साथ जगड़ा किया तो हमारा आपका मामला है हम घुरने पढ़ लेंगे लेकिन विलोद बाबू कानून भी तो कोई चीज है ओह तो ठीक है इंस्पेक्टर साहब मैं इस लड़की की जमाना देता हूं और मैं वादा करता हूं कि जब कभी भी आपके कानून को इस लड़की की जुरूत पड़ेगी मैं खुद इसे लेकर आऊँगा ठीक है अगर आप कहते हैं तो अबलदार चौड़ दोसे कर दो सुख कर दूस लड़की की जबलस सावेग। दोसे लेकर लेकर चीजव फ्रेटें विवादा अवरे हूं प morally解 카रो कि जबल्र층 की जबलों कि तोसीन दुरा आपके का की जबलवार दोसे लेग झाल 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 ऐल झाल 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 आप झाल प्रश्कर देदे बुडी अले शरम नहीं आती बच्छों का मारते हुए लानत है शकल सूरत से मर्द दिखने के बावजूद जन्खो जैसी हरकत करते हैं अबे मूसमाल के बात कर जानता नहीं किससे बात कर रहा है मर्दों की खाल ओड़े वे ना मर्दों से क्या बोला बे जो तूने सुना बे तेरी तो पॉकल पहलवान नया तरीका मैं सिखाए यह कौन है चैजी अरे यह मेरा विकार राजू हुआ मैं कहती थी ना वह ज़रूर आएगा देश आगया है आगया है लुक जाओ इस कांग की जमीन पर आज तक किसी ने हमारे आदमियों की तरफांग उठा कर नहीं देखा और तुमने हाथ उठा दिया हालो तुम मैं कौन हूँ यह बाद में बताऊंगा पहले यह बताओ यह तमाम कुट्ते तुम्हारे हैं अपने इनावारा कुटों के गले में शराफत का पत्ता बांद कर अपने घर में रखा करो अगर आज के बाद इन में से किसी ने किसी लड़की के तरफ आख उठा कर देखा तो उसकी आखे निकाल कर रख दूगा चाची कुछ बनने के जरूरत नहीं में खाना लेकर आई हूं यह लो अरे तुने क्यों तकलिफ की मैं बना लेती ना अरे चाची तकलिफ का अपना तो बच्पन का साथ है बच्पन का साथ है राजू यह दूर्गा है दूर्गा इतनी छोटी सी थी ना तब से मेरे सेवा करती चरी आई पूरे गाव में इससे अच्छी लड़की नहीं मिले गया वो तो नजर आ रहा है ना मगर चाची का दुख तुमें नजर नहीं आता है विचारी सारा सारा द वापस कब जाओगे वापस नहीं जाओंगा मैंने नोगरी छोड़ दिये बहुत अच्छा काम आपने अब यहीं रेके चाची की सेवा करो क्या करो आप तो मैं अपनी सेवा अपनी बहु से करवाओंगी राजू मैंने कब से सोच्छ के रखा है जब तू वापस आएगा तो दुर्गा से तेरी शादी कर दूंगी क्यों दुर्गा राजू तुझे पसंद है ना क्या चाची क्या बात कर ले तूंगा अरे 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 शर्मा देवी तेरा संग मिला मेरा संग मिला अंग अंग खिला ये जीवन जीवन लगने लगा तेरे आने से मुस्कुराने से तुझे चुखे जो तुझे चुखे जो पखन आई तो तन चंगन चंगन लगने लगा हाँ, तेरे आने से, मुस्कुराने से, तेरे आने से, मुस्कुराने से प्यार जितना है, इस जमाने में, प्यार जितना है, इस जमाने में, तेरी आँगों में ने बाया है जैसे सहरा में, जुमता बादल, मेरी दून मेरे से, तो आया है तो बन के खलिया, बन के खलिया, ही ही खलिया, ये तावन लगने लगा तेरे आने से, मुस्कुरानी से तेरे आने से, मुस्कुरानी से मेरे नेनों में तेरी सूरत है मेरे नेनों में तेरी सूरत है या ये मंदिर में कोई मूरत है मेरे जीवन का तू ही अर्मा है मेरे जीनी की तू ही तो सूरत है कोई अंजाना, कोई अंजाना, कोई अंजाना मुझे ताजन, ताजन लगने लगा तेरे आने से मुस्कुरानी से तुझे चुहे जो तुझे चुहे जो कब न आई तो तन चरंगन लगने लगा तेरे आने से मुस्कुरानी से तेरे आने से मुस्कुरानी से अजामत तलाल हाँ सरकार वो लड़की कौन है? सरकार ये तो पुतला है अबे मैं इसकी नहीं उसकी बात कर रहा हूं किसकी कर रहे है? वो जो तमाशे में थी वो तो दुर्गा है सरकार हाई हाई क्या नाच्टी है क्या लाजबाब बदन है ऐसा लग रहा था कि जैसे संग्र मर्मल का तराशा हुआ चलता फिरता ताज महल हो एक शेहन शाहने बन वाके हसी ताज महल हम गरीबों की हजामत का उड़ाया है मजाक अबे मजाक नहीं मैं सच कह रहा हूँ जब वो नाच रही थी तो ऐसा लग रहा था कि जिस सीना चीर कर विलकी स्टेज पर उचल उचल कर नाच रही हो अबे यो गदे मैं तुछ से पूछ रहा हूँ कुछ तज़ाबते मैं गधा ही अच्छा हूँ सरकार साबुन लगाके हमारे यहां इधर उधर तांग जात करने वाले को कुटा कहते हैं अबे क्या कह रहा है मैंने बुजर्गों की मिसाल कही है आपसे अरे बुजर्गों को मार गॉली मेरी बास सुन सुनाइए बस एक बार उस लड़की को मैंने फामास पर लेया किस लिए अब वे उसका मुझरा मुझरा करवाएंगे और पिर बाकी का काम तो सब मुझ पर छोड़ दे सरकार हम हजाम जरूर है लेकिन दलाल नहीं है अब इसमें दलाली क्या बात है मैं तो तुझे अपना आदमी समझ के कह रहा था और पिर बाद तेरा मुझ तरों से बर दूँगा हम हजामत लाल से तुम्हारे ये खुट तल उस तरह हजम नहीं होंगे मैं जा रहा हूँ साब उन लगा के हजामत खूद कर लेना मेरी डाणी गांड बना occurred a अब तो मैं आउंगा तुम्हारे क्रिया करम पर ही पिरी शीशा हो या दिल टूट जाता है मगर ये हजार्मत लाल का शीशा है तूट फूट पुरूप कभी झाओव कभी धूफ हजाओ दूर्गा तुम जाचि घर में नहीं कुछ काम था है नंद में घर पर आय थी हमारे घर नहीं नहीं मेरे घर पर कल उसके मंगनी एंट हाँ तो इसने मा को बुलाया हो गए हाँ नहीं वह पोच रहे थे हमारी मंगनी कब होगी ओ तुम्हारी मंगनी हमारी मंगनी ओ यानि तुम्हारी और मेरी अमारी उसमें क्या है दुर्गा थोड़ा प्राब्लम है जब मैं मिलिटरी में था न तो एक बार जखमी हो गया था और शहर के जिस हस्पदाल में मुझे भर्ती किया गया था वहां एक नर्स थी जो बला की खुबसूरत है और जब वह हस्ती है न तो उसके मुझे फूल जड़ते है उसकी आखे इतनी सुंदर है जील से भी गहरी नीली और उसकी जुल्फे जो है न घटाओ से भी जादा काली है है कैए कैनल से और जब चलती है ना नागे इंक न्यूट गर चाद़ का Tesma मैं उसकी ख्लाखे चूटि काटकर हात मीदे दूथ है कब उसने नागीन की तरह बनखा करें चाले की कोशिश की तो मयं उसकी टांग तोड़ क्या तोड़ दूगी टांगे तोड़ दोगी एक बात कान खोल कर सुलो तुमारी अगर होगी तो सिर्फ मेरे साथ होगी क्या हुआ दुर्गा थीक कहती है बेटा इससे शादी करके तु बहुत सुखी हो जाएगा बड़ी हिम्मत वाली है सड़कों पर नाजगा कर अपने भाई बहन और मा का पेट पालती है जब इसका बाप जेल से भाग कर आया तो उसके साथ जाने से साफ मना कर दिया कि वापस जेल चला जा और सदा पूरी करके वापस आँ अच्छा मा ये बंजारा जेल से भाग कर क्यों आया लोग कहते हैं कि उसे मालूम हो गया था तो उसे दोके से सदा करवाई गई है अच्छा सदा करवाई किसने थी यही धरमपाल ने उसे से बदला लेने के लिए वह जेल से भागा था तो फिर बंजारा ने पास के गाव में डागा क्यों डाला मैं नहीं मानती बोई साद्मी हैं ही नहीं और वे धरम पाल और इसका भाई यह लोग कैसे आदमी है महा लुच्चे और कब्प्टी लोग हैं बंजारा को बर्बाद करने में उनी का हाथ है बेटा झाल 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 जडादा साद था कि इसका आता है कि भी आखिया खार सोचे डागकरो डेंसे het तुर्गा तू यहां क्या कर रही है यह मेरी नंगनी का घर है और उसकी मंगनी है इस खुशी की मौकिये पर खुनकराबा मत करो वापस चले जाओ बाबा नहीं बेटी आज मैं धरम पाल की तुर्गा तुर्भा प्लगापा टोगी आतो यहां रहीं और यहां जाना नहीं बेटी हैं अचांवोगागा स्कूलाव तुम्हें उसकी परवा नहीं, तु हट जा, हट जा सामने से, नहीं, मैं नहीं हटूँगी, अगर तुम्हें यही सब करना है, तो पहले एक गुली तुम्हें, मेरे सीने में दागनी होगी, उसके बाद मेरी लाश को रोनते होए, तुम अंधर जा सकते हो, नहीं भिनोत नहीं, बाप बेटी का नाटक बहुत अच्छा चल रहा है, चलने दो इसे, जो काम हमारे साथ ही, गुलियां चला कर नहीं कर सके, ये लड़की सिर्फ जबान चला कर कर रही है, तुम मत कर दुरगा, अपने बाप की बात मान जा, इस वत तुम बाप नहीं, एक डाको बन कर आए हो, और मैं एक डाको का कहने नहीं मान सकती, अगर तुम मुझे अपनी बेटी समझते हो, तो वापस लोट जा, वरना, वरना मैं खुद तुमारे गोलियों के सामने आ जाओंगी ठीक है, आज तु चला जाता हूँ, लेकिन ये जादा दिन मेरे हाथों से नहीं बस सकेगा चलो गिरिफतार करने सबको इंस्पेक्टर साफ, आप वेकार में क्यों हम लोगों का परिश्टान करने आए हैं, हमारे कसूर क्या है कल रात तुमने बंजारा को ठाक और धरमपार सिंग के हवेलीबर डाका डालने के लिए नहीं भुलाए था आप क्या कह रहे हैं, इस्पेक्टर साफ, मेरे तो बलके बाबा को वहां से बापत जाने के लिए मजबूर किया था वाँ, तो बंजारा वापस लोटकर कहांगे, बल मुझे तुम लोग ऐसे नहीं बताओ, देखते क्या, सब को खसीट के थाने ले चला ज़र दे लिए आप छोड़ दो बच्वों को, छोड़ दो लाए चला चला आओ, छोड़ दे लिन बच्वों को, चला आओ, जबाश, जिस बस्ती में आप जैसे सब इंस्पेक्टर और पुलीस वाले मौझूद हो, वहां लुटे रे और डाकों के क्या जरूआद है, आप को इतनी भी तमीज नहीं कि और तो और बच्चों के साथ कैसे पेश आया जाता है, तुम कान होते हैं उसे बूचने वाले, हूँ तो एक फौजी, लेकिन पुलीस के काईदे कानून और मर्यादा से अच्छी तरह वाकिफ हो, आपके पस ग्रफतारी का वारंट है, यहां मे लेकर आओ, वरना इने ग्रफतार करना दूर तुम इने हाथ तक नहीं लगा सकोगे, तो मुझे कानून सिखाने आये हो, चले जाओ यहां से, वरना इनके साथ-साथ में तुम्हें भी अंदर लाओ, छोटे बाबू, पस्तॉल तो मेरे पास भी है, जितनी देर में तुम ए जाओगा, विश्रास नहों तो एक ट्रायल होजा, ठीक है, अभी तुम्हें जा रहा हूँ, लेकिन एक बात याद रखना, इन लोगों को तो तुमने बचा लिया, लेकिन अपने आपको नहीं बचा सकोगी, मैं तुम्हें अंदर करके रहूँगा, चलाओ! गिता, तुमने आज मुझ परो मेरे पच्चों पर बहुत बड़ा आहसान किया है, आहसान कैसा माजी, मैं आहसान करना नहीं, बलकि इनसान के भेस में छुपे हुए जानवरों को इनसान बनाने आया हूँ, जमाना बहुत खराब होता जारा है माजी, लेकिन आप फिकर मत क वो अब यहाँ दुबारा आने के कभी हिम्मत नहीं करेगा, चलता हूँ, नमस्का, अबरी नदिया प्यार की जले की मारा थोड़, सब जह रिष्टा थोड़ के मैंने तुझ से लिया दिल जोड़, कोई मर्द मिला ना ऐसा, कोई मर्द मिला ना ऐसा, कासा, जवान तेरे थैसा, मेरी दोटी, सबादी जवानी, हुई तेरी दिवानी, जवानी तेरे नाम कर दी, तेरे नाम कर दी, तेरे नाम कर दी, तेरे नाम कर दी, ओ, ऑ, भाई मिली ना गोरी ऐसी, तेरे दिवानी, तेरे देल को चाहे है रानी, क्यों बोरी जवानी, जवानी मेरे नाम कर दी, मेरे नाम कर दी, मेरे नाम कर दी जब कर देखी तेरी सुझत, प्याहरी जियां मेन जागे। जारदिया में जागे, जागे, जारदिया में जागे तेरी सुझत प्यारदिया में जागे एक परसी सी खोगे सीसों क्यों अपना करादे जार किसी ते कब हो जाए ये कोई ना जाने सूरत खंजानी होप तिर भी दिल को दिल पहचाने तुझ को मान लिया है सियां तुझ को मान लिया है सियां पड़के थामलने जी सियां की तो ये सियां अखता की माजए बाजना की सीन लोद्ग केस्षा से menjadi में खोगा खते. की तुझ को में लोगी मेंétat जो गई हमें इंड ग्रांच वहां आप अपिंड़ वकियु आपीड прим स्दिर सकारी स्थैस दिधिभी गुदला तटใ का केन वहां है कि अधिए जिसकी महभूबा हो उसकी दिश्मत जागे जिसको पाके दिल दिवाना दिश्मत पे क्या मांगे तेरे ही सपनों में खोके जी नाखे बस तेरी ही खोके तेरे प्यार के महदी रखा के कि मांग सजा के जवानी तेरे ना कर दी तेरे ना कर दी तेरे ना कर दी कोई मत मिला ना ऐसा पाका जवान तेरे जैसा मेरी कोडी का वारी जवानी हुई तेरी दिवानी जवानी तेरे ना कर दी कर दो हुआ हैं इसमें फारेंबर साथ तो श्रम के मरे सर चुका जा रहा है एक आदमी खुले आम इस गाहों की इजद को अपने पैरेंट ले राओधर और इसको रोकनेवाला कोई भी नहीं ये कौन है ठाकूर साहाव किसकी बात कर रहा है पर बंदा परवर मैंने तो ये भी सुनाए कि उस दिन उसने आप पर भी रिवालवर तान ली थी क्या ये बात सही है जी कमाल है कितनी बेशर्मी से आप जी हां बोल रहे हैं एक मामुली खुणे की इतनी हिमत — क्या आप जैसे इंस्पेक्टर के सामने रिवालवर तान के ख़ड़ा 사़ा हो जाए और आप उसे कुछ बूस अगरा तक न सखाते इस्पेक्टर साहब अगर आप कुछ नहीं कर सकते तो कुछ देर के लिए अपनी ये वर्दी मुझे उधार दे दीजिए मैं उसके बाद जाओंगा उस घराम के ढ़कन को पहले जापड लाओंगा फिर उसे पूछूँगा कि तुर रिवारर लाया कहां से तिरे पास लाइसन्स है इसका सर जुकाने से काम नहीं चलेगा इंस्पेक्टर साहब ये बुरे वक्त के आसार हैं अगर सही वक्त पर उस घुंडे को लगाम न लगाई गई तो आपकी वर्दी छिंजाएगी और हमारी जमीनदारी छिंजाएगी और इस सरजमीन पर घुंडों की हुकुमत बन जाएगी नहीं जाकुर साहब मैं ऐसा वक्त आने नहीं दूँगा बलकि उससे पहले मैं अस कमीनी को गरिफतार कर लूँगा और उसके साथ उसकी माशू का दुर्गा को भी सारे घर की तराशी ले जाओ ज़ल्दी जाओ अरे यह क्या कर रही आप लोग बुडिया तेरा बेटा कहा है वो तो शहर गया हुआ है अच्छा मेरे डर से शहर बाग गया उसकी पिसौल कहा है वो तो मुझे नहीं मालूम अभी मालूम पड़ जाएगा पिसौल मिली उस नहीं मिला सर सुन बुडिया जैसे चोहरा बेटा शहर से वापस आएगा उसको कहना फॉरं थाने में रेपोर्ट करें मगर क्यों हमसे सवाज नहीं पूछते एक बात कान खोल कर सुनले अगर वो फॉरं थाने नहीं पहुंचा तो मैं तुम दोनों को अंदर कर दूँगा संदीव जलो क्या बात है इंस्पेक्टर साब तुमने गाओं की शांती भंग करके तैवार के दिन गाओं में दंगा फसाद पहलाया इसलिए तुम्हें ग्रिफतार किया जाता है नहीं साहब आपको जरूर को जलत फैमी हुई है मेरी बेटी भला क्या दंगा फसाद करेगी यह कई बार मेरे आज से बच चुकी है लिगना इस नहीं बच पाएगी आज मैंसे ग्रिफतार करके ही जाओंगा मेरी ग्रिफतारी का वारंट है आपके पास अच्छा तुस बदमाश फोजी ने तुम्हें भी खानौन की जबान सिखा दी मैं दिखाता हूं तुम्हें वारंट पुलिस सेशन चलाओ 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 अच्छा शर्म और जिल्लत का खायल तुम्हें अब आए यह सारी बाते तुम्हारे बैटी को जुर्म करने से पहले सोची चाहिए थी संब्जी मैं तुर्गा तुम्हें पूंच तुम्हें मैं आपके हांद चोड़तीयों चोड़ देजिते मुझे इस तरह बंद मत कीजिए मेरे दिदधरी बरबाद हो जाएगी लुग आपसाद करते शर्म ने निया कि और चिन लोगों का आप बोला बरा समझ रहे हैं वो नीच गुंडे और पदमाश है वालोश, साली जवान लड़ाती है, रात भर यहां सड़ेगी तो दिमाग ठिकाने आ जाएगा रात भर, नहीं, एक अखेली लड़ी को, रात भर बंद केसे रख सकते हैं, यह जुन्म है यह तो कुछ नहीं, कल सुबा जब मैं तुम्हें शहर की जेल बेज़ूँगा, तो ना जाने वहां तुम्हें कितनी रातें काटनी पड़ेंगा लेज़ाएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएएए झाल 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 विनोद बाबू आप इस वक्त कैसे तकलीफ की मुझे बला लिया होता इंस्पेक्टर साहब मुझे पता चला कि आपने गाउं की गरीब लड़की को अंदर बंद कर रखा है यह सरा सर बे इंसाफी है गरीब अपर जल्म है इंस्पेक्टर साहब यह क्या कह रहें ठाकुर साह आपके लोगों के साथ तो इस ने जगड़ा किया है और मेरे लोगों के साथ जगड़ा किया तो जो हमारा आपका मामला है हम घुर्म पर लेंगे लेकिन विलोद बाबू कानून भी तो कोई चीज है और ठीक है इंस्पेक्टर साहब मैं इस लड़की की जमाना देता हूं और मैं वादा करता हूं कि जब कभी भी आपके कानून को इस लड़की की जुरूत पड़ेगी मैं खुद इसे लेकर आऊँगा ठीक है अगर आप कहते हैं तो अबलदार चौड़ दोचिए दुरुगा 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 आप मुझे कहा ले जा रहीं मेरा घर तो इस तरफ है मुझे फाम हाउस पर बहुत जरूरी काम है बस सिर्फ एक मिनट के लिए उसके बाद मैं तुम्हे फॉरान घर छोड़ देंगा अरे सुना तुम यहां नेरे में कब तक इंतिजार करोगी अंदर आजाओ ने ने मैं यही ठीक हूँ अभी चलते हैं आओ कि आओ कि अ कि अ कि अ हाओ दुर्गा अले दुर्गा ढरो मत यह तो सब अपने ही दोस्त हैं शहर से आए हैं शिकार खेलने के लिए बस थोड़ी देर इंसे मिलें और फिर उसके बाद हम चलते हैं क्या बात है जीओ विनोद बाबू जीओ नजर के गंदे जरूर हो मगर वादे के पक्के हो आखिर इस बुज़ड़ी को इस महविल में ले ही आए क्या बाबू अरे क्या बताऊं दुर्गा जबसे मैंने तुम्हें थिरक थिरक के नाच्तिय दिखाए ना तब से मेरा मन बचलना है तुम्हारा मुझणा देखने का किनत बाबू, मैं ऐसे वेसी लड़की नहीं हूँ, तमाक्षा जरूर करती हूँ, मगर आपनी इज़त नहीं बेशती हूँ अरे, जाती कहा है, देख, जेल की पत्रीली जमीन पर लेटनी की बजा है, इन बाहों में आजा, बाला मजा आएगा साली में शरावत दिखा रहा हूँ और तु नगरे दिखा दिया रही है, मैं आखरी बार पूछता हूँ, तु ना चेगी है नाई एक मुश्पूर लड़की की इज़्द से इस तरह मत के लिए, मुझ पर तरस का यह मुझे छोड़ती है, तुम हमारा कहना मान जाओ, उसके बदले में हम तुमाला अबाल कर देंगे, जिंदगी बार रैश करती रहोगी नहीं मिनत बाबू, मैं नंदनी की से हिली हूँ, मैं भी आपकी बेची और ब्रहन की समान हूँ क्या कहा, अपना मुकावला नंदनी के साथ करती है बिर्गा, इन हैथों में पिस्टाल अच्री लगती, लाव फाके मत बढ़, औरना गोली मार दूगे अरे, गोली मारने की क्या जरूरत है? तुम हमे आख मार दो, हम पैसे ही मरता है ला लाव मुझे दो, में केजे रुप जा, अरे ला लाव रुप जा पर शुर्ण थे तो अ, पर शुर्ण जाओ नीचा ये, क्या बदा है, लिखके वह कुद्या थे? मा, क्या बात है दुख्या? जुखी तो है ये तेरे हाथ में क्या है? चल्दिया हाथ निकल चलो मा कुद्या और मुना को जगाओ बात क्या है बेटी बता तो सही बात मैं बताऊंगे मां पहले निकल चलो यहां से जल्दी चलो बाग कर कहां जाओगे तुम लोग मेरे भाई का खून इतना सब्तानी है जिसे बाह कर दुनिया के किसी कोने में भी तुम आराम का साहर है कि आपके प्धी तो यहां मैं सियाव भी जबाने वांग हो भी पहरा की मेरी इसमीक के अन्य बें करेगी और मौत करीब आने से इंकार करेगी और यह भयानक तमशा तुझे जनम देने वाली तेरी मा भी शायद इसलिए जन्दी मर गई कि कहीं तूसकी नज्रों के सामने ही अपने बेटी के साथ मुख्या न करेगा आना ये ुझेट! aquesta tea मुग आप। बाइफ। लुट पुटे! खाल टुसुद सत। टुसच रुभी लोगी्छ वरेavez ढुब वरे कि अ किषिए औॉब खाबा कर टॉब झाल के बना1 है आपई बाख़ाएँ चुरुष बाख़ाएँ! आपई बाख़ाएँ! बबबबब बाख़ाएँ! बाबा तुर्गा बाबा तुर्गा तु यहां कैसी आई यह तिरा क्या हाल है कौन थे बोलो बाबा मा कुदे मुना कुदे क्या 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 सारी मुने सब को मार डाला सब को मार डाला कितने मार डाला सौल परिया काका मुझे ठाकुर के आदमियों और इन पुलिस वालों का बिलकुल विश्वास नहीं अरे जुलूम की हद हो गई लगता है अब ये बड़े लोग और ये कानून के रखवाले हम गरीबों को जिन्दा तक नहीं लेने देंगे अरे बेटा आप तो यहां रहना पाप हो गया है पाप आज दुरुगा पे बीती है कल किसी और पे बीतेगी कैसे बेदर्दिस से बच्चों को मारा है उनका तो क्यों नाम लेवा तक नहीं रहा बंजारा को इस बात का पता चला कि नहीं अरे बेटा, अगर उसे पता चल गया होता, तो उसने ठाकुर की हवेली की इंट सेंट न बजा दी होती मगर तुम ये कैसे कह सकते हो, कि ये काम ठाकुर या उसके आदमों ने किया अरे भाईया, और कौन करेगा, बंजारा और उसके बच्चों से किसका वैर था तो आगये तुम, मैं बड़ी बेचैनी से तुमारा इंतजार कर रहा था पुलीस अगर बेचैन होने लगी, तो फिर जनता होगा, क्या होगा तुम अस्खोनी दुरुगा के साथी हो, नमाती हो वो पिस्ताल कहा है जो से तुम मुझे दिखा रहे थे यादाव, ग्राफतार कर लो इसी ग्राफतार करने से पहले, इसका लाइसेंस नहीं देखेंगे आप चोरो चके, लफंगों के पास राशन कार्ट नहीं होता, तो पिसावल का लाइसेंस कहां से आएगा अगर इतराज न हो तो इस कागस पर नज़र डाल लेजी आपको यहां स्पेशल ज्यूटी पे भीजाएं यहां और आप लोग यहां बैठकर पुलीस के नाम पर जो चारचान लगा रहें मैं उसकी तफ्तीश करने आया, बंजारा के बारे में कुछ पता चला, नहीं दुर्गा क्या हुआ, सर उसने तीन खोन किये और फरार हो गई है, और दुर्गा के घर वाले, वो कैसे मारे गए उस बारे में कुछ नहीं मालूम, फिर क्या मालूम है आप लोगों को, यहीं जिम्मेदारी निभा रहे हैं आप, कौन करेगा पुलिस वे इशास, लोग कानून को कुछल का अपना जाती कानून बना लेंगे, और पुलिस सिर्फ तमाशा दिख दे रहाई, बैसा सिना, यह देखने में सिर्फ कपड़े की वर्दी है, मगर इसकी जिम्मेदारियों का बोज, पहार के वजन से भी जादा है, अगर उठाने की हिम्मत है, तो इसे पहने रहे हैं, वरना उतार को कोई और काम का लीजिए, बैतर होगा, सर, दुर्गा ने जो खूनकी हैं, उनके पाले जिम्मम पाले तुरहा, स्थिकन जोका में लीजिए, ये वा इजिए. एंकानतम संस्कार, मैं करूंगा राजू बेटा, इन चिताओं की आख तो थोड़ी दिर बाद ठंडी हो जाएगी, लेकिन इन गरीब गाउवालों के सीनों में जो आग लगी हुई है, वो कब ठंडी होगी? काका, इस गाउ में एक भी आदमी ऐसा नहीं है, जो इस घटना के बारे में मुझे सच सच बता सके, और जब मुझे सुच्चाई का पता ने चल जाता, मैं कुछ नहीं कर सकता हूँ, काका, कुछ नहीं कर सकता। कि अधर सचाई तो तो तुम्हें सिर्फ दुरुगा ही बता सकती है लेकिन दुरुगा कहा है मेरा ख्याल है वह अपने बाबा बंजारा के पास चली गई होगी मगर उसका बाबा बंजारा कहा रहाता ये भी तो मुझे नहीं मारू अधर कार इस बारे में मैं जादा तो में देखा जाता है में राजू तुद्नी आने में बहुत देर कर दी मेरे सब कुछ परबाद हो गया, सब कुछ अरे लेकिन इस अब हुआ कैसे उस दिन तुम्हारे जाने के बार रात वही इंस्पेक्टर आया और मुझे जबरदस्ती ले जाकर हमालाद में बंद कर गया मुझे बहुत गालिया दे पिरादी रात को छोटा ठाकर आया और मुझे वहां से छोड़ा कर ले गया लेकिन लेकिन घर ले जाने के बज़ाए अपने लेकिन रोमत दुर्गा, रोमत मुझे पूरी बाबताओ क्या हुआ मोलो, पूरी बाबताओ पिनोदर उसके साथ थे मुझे पर टोट पड़े मैंने बहुत हाथ जोड़े लेकिन वो नहीं माने अपनी इससे बचाने के लिए मैने उसपर गोले चला थे और वहां से सीधर घर भाग कर आ गए मा और बच्चों को नेकर वहां से भागना चाहती थे कि धरम पला गया और आते ही मेरा अंकों के सामने मेरी मा और बच्चों को मार दार अपने आपको बचाने के लिए मैने भी गोलिया चला थी कि इतनी लोगों को मार डाला मुझे खुश नहीं मालू मुझे सिर्फ इतना याद है उसके बाद में बागते रही सिर्फ बागते रही और वो लोग शिकारी कुटों के तरह मेरा पेचा करते रहे मेरा पेचा करते रहे बस दुर्गा बस जो बीच गया वो गुजर वाकल था जो आ रहा है वो आने वाले कल है हमें आने वाले कल की फिकर करनी उसे समानना है तुम्हें मेरे साथ चलना होगा मैं तुम्हारे साथ हूं न तुम्हें आदालत में बेयान देना होगा ताकि मैं तुम्हें निर्दोश ताथ करके गरागारों को सजा दिल्बा खまぁद만 थीक है अगर मेरा प्यारी मुझे निर्दुर्श साबित कर सकता है तो मैं तुम्हारे साथ चलने को तयार हूँ नहीं ये कहीं नहीं जाएगी बाबा ये तुम क्या कह रहो बाबा तुम चाहते हो कि तुम्हारे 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 इसने तो तीन खून किये हैं कौन बचाएगा इसे मैं बचाओंगा इसे तुम अरे तुम क्या बचाओगे तुम तो खुद कानून के पिठ्ठू हो बाबा हाँ बेटी इसने तुझे नहीं बताया कि ये खुद एक पुलिस अफसर है क्या और सुन ये तेरी पगली चाची का बेटा भी नहीं है ये तो बहरूपिया है बहरूपिया पहले रूप बदलकर मुझे गिरफ्तार करने आया था और आप तुझे गिरफ्तार करने आया है काके तुझे फासी पर लटवाकर अपने सीने पर तंखे लगवा सके में तुम्हें क्या और तुम? और तुम क्या निख लें? मुझे जूट बूलते रहे, मुझे फड़ देते रहे, मेरा आर्मोना का मजाख उनाते रहे नहीं दुर्गा यह घलत है तो मैं तुम्हारे बावा के जिल से भागने के बाद उनकी ग्रफटारी काम मुझे सौपा गया था मगर मुझे ये मालूम हो गया था कि तुम्हारे बावा बेकॉसूर है इसी बात का पता लगाने में गाव में आया था कि बेगुणा को सजर दिलाने के पिछे का हाथ है जब मुझे ये पता चला कि धरमपाल उसका भाई इसलिक गुनागार है तो मैं उनका बंदू बस्तकर ने आफिस दिया लेकिन जब तक आफिस लोटा तब तक देर हो चुकी थी सब कुछ खत्म हो चुका था मैंने गावालों से बहुत पता लगाने के कोशिश की लेकिन गावाले इतने डर पोक है को असलिक बताने को तयार नहीं है इसी बात का पतल लगाने में तुम्हारे पास है ताकि मैं सच जाच सको मैं तुम आफ़चन देरता हूँ जब तक असली मुझरमों को पकड़वा कर सजा दिलवा दूं मैं चैन से नहीं बैटूगा तो उसी दिना ना जिस दिन तुम असली मुझरमों को पकर तर उने सजा दिलवाने में काम्याब हो जाओ उस दिन हम बाप पेटी अपने आपको कानून के हवाले कर देंगे उससे पहले कभी नहीं जुर्गार कम सकुम तुम तुम मुझे गलत मां समझो काश मेरे तुम्हें गलत ना समझा होता तुम आज मेरा विश्वास करो देखो पोलिस वालों से मेरी पुरानी दुश्मनी है लेकिन तुम ने मेरे परिवार की लावारिस लाशों का अंतिम संस्कार किया है इसलिए मैं तुम्हारे आसान के पोश्टले दपकिया हूँ तेकिन आइंदा अगर कभी मेरा या मेरी बेटी का पीछा करने की कोशिश की मैं तुम्हारे इस आसान को भूल जाओंगा और तुम्हारे साथ भी वही सुलुक करूंगा जो मुझे पुलिस वालों के साथ करना चाहिए बाबा मुझे पुलिस वालों को हमारे ठीकाने का पता चल किया है इसलिए जल्दी हमें ये जगा बदलेनी चाहिए ठीक है तुम फिकर मत करो यार मैं कुछी दिनों मैं उस आफिसर का तबादला करा दूँगा चलो तुम शराब पियो अरे पियो यार शाबाश क्या ड्यूटी निभा रहा रहा शरीर पे वर्दी और हाथ में शराब का ग्लास लिए आप बदमाशों की महफिल में बैट रहे हैं अगर आप जैसे कानूं के रक्षक हों तो लोगों कानूं पर सुवेश्वास उड़ जाएगा और यही याद दिलाने के लिए मैं हाँ सुनो एस्पी होने के हैसियस से मैं तुम्हें होकम देता हूं या भी और इसी वक्त अरम पाल को ग्रफ्तार करता क्या ग्रफ्तार मुझे भूश में चड़ा रखिए मैं होश में हूँ आपने चड़ा रखिए इसलिए आपको होश में लाने के कोशिश कर रहा हूं सुना है तुम्हें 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 अभी शायद पता नहीं कि धरम पाल की पहुंच कहां तक है मुझे से बात करने के लिए बड़े-बड़े MPs को अपड़ में नहीं पढ़ता है और आज तुम मुझे हतकर नहीं लगवा रहा हो अच्छी बात है मैं तुमसे अपने बेज़दी का वो बदा लूँगा तो तुम सारी जिन्दगी खून के आंसूर होते रहोगे करप मुझे जी यह सरकार यह क्या सरकार आप फॉरन हो मिनिस्टर को फोन कीजिए और कहिएगा कि इस दो कौड़ी के पुलीस आफिसर ने हमारे साथ यह हरकत की है जी जी बिल्कु सरकार यह सोदा तुम्हें बहुत महंगा पड़ेगा ओफिसर मैं सिर्फ सोदा करता हूँ धरम पाल सोदे का सस्तापन या महंगापन नहीं देखता बंकते से अच्छा मैं बहुत शर्मिंदा हूँ ठाकर चाहब अभी तो तुम शर्मिंदा हो थोड़ी देर बाद तुम्होरा य अलो यह सार जीरी साफ का फोने आपके लिए यह सार अगर यह खबर आप तक इतने जल्दी का से पहुंच गें सार यह आप क्या कह रहें सब यह आदमी खूनी है एक और इसको दो मासू बच्चों का अगर इसे छोड़ दूगा तो पुलिस डिपार्टमेंट की और कानूं की तौहीर होगी सब्सक्राइब अधर में सबुद है आधर है टोस अबुद है वही पागल व्रत सब जिसका मैं बेटा बन गया रहे हूं वह मौकाय वारदात की चश्वधीत गवाहें सर इंगे श्रम तक मैं बख्टाओं तब तक की चश्वधीत गवाहें की चश्वधीत गवाहें हरामजादे जर्म का सबूत मिटाने के लिए तुने एक बेगुनाब बेबस और बुड़ी औरत का खून कर्मा दिया मैंने किसी का खून नहीं करवाया है जूट बोलता है कुटे तो ने उसके जुबान हमेशा किले खामोश कर दी ताकि वो तेरे खिलाव गवाही न दे सके और तु फासी के तख्ते पचड़ने से बच चार लेकिन मैं तुझे जंदा नहीं चोड़ूँगा कानून तुम्हारे हाथ में है तूम शरीमों को मार भी डाला तो तुम्हें पूछने वाला कौन है दॉत अठक मत कर कुट तर क्या हो रहे है का सर्थ और लोगों पर फास उटाते हो सर आप नहीं जानते इसने इतनी जलीद और घटी आख़लेसे आउ मेरे साब तुम अपने आपको कानून का महाफिज करते हो ऐसे होते हैं कानून का महाफिज अरे तुम अपने अपने जजबात पर काभू तो पानी सकते तुम आप पबलिक पर क्या काभू पाओगे अगर ये बात जनता को मालूम हो गई तो हमारे डिपार्टमेंट के कितनी बद्दामी होगी सर जिस औरत ने मुझे अपने बेटे की तरफ पाला है जो दुर्गा के परिवार के कतल की चश्मदीत कवा थी इस कमीने ने उसका भी खुन करवा लिए यह कब हुआ अभी थोड़ी दर पहले मैं वहीं से आ रहा हूं सर कोई सबूत मिला यह बहुत ही चालाक मुझे जर्म करता जाता और उसके निशान मिटाता जाता है ऐसी देखो हमारे डिपार्टमेंट के भी कुछ मजबूरिया है तुम नहीं जानते इस शक्स की पहुच कहां कहां तक है जब तो कोई पुखता सुबूत न मिल रहा है तुम कोई ऐसा काम नहीं करना जिससे तुमारे काईजर पर कुछ दागा है आज जो भी हुआ उसके लिए मैं बहुत शर्मेंदा हूँ और आपको एकिन दिराता हूँ कि हमारे डिपार्टमेंट की तरफ से आंदा कभी ऐसी गलती नहीं होगी आप घर जा सकते हैं बाद बाद शक्रिया है यहीं कोई बात नहीं है इस घर कभ लिजा सकता हूँ यही कोई एक आध हथे बात शुक्रिया विनौद मैं उस तुर्गा की बच्ची को जिन्दा नहीं चोड़ूगा नहीं नहीं विनौद यह काम तेरा नहीं है यह काम मैं करूँगा उसे ढूंकर मैं निकालूँगा आकाश पाता लेक कर दूँगा उसे खोज निकालूँगा दुनियमस का दूसरा ठिकाना है ही कहाँ सिर्फ एक ठिकाना है और वो है उसका बाब बंजारा तुर्गा यह क्या धरमपाल और उसके भाई से बदला लेने का रूप है बाबा तू तू उससे बदला लेगी हाँ बाबा क्यूंकि जो इंतकाम की ज्वाला तुमारे सेने में बढ़क रही है वही ज्वाला मुझे भी बसम किये जा रही और जब तक में धरम पारा उसके भाई को खतम नहीं कर देती यह आख मुझे चलाती ही रहेगी नहीं बेटी नहीं मैं तुझे उस पाफी के गंदे खून से हाथ रंगने नहीं दूगा और मैं तो इन हाथों में शादी की मेंदी लगी हुई देखना चाहता हूँ नहीं बाबा अब ये कभी नहीं होगा क्यों नहीं होगा मैं जल्दी ही एक अच्छा सा लड़का ठूल कर तेरी शादी कर दूगा तु सौहक का चोड़ा पहनेगी तेरी डोली सजेगी और फिर जब डोली बेटी हर बाप को यहीं सपना होता है भूल जा बाबा यह सब सिर्फ सब नहीं है दुनिया की नजरों में एक मुझरिव हूँ खूनी हूँ खूई मुझे माफ नहीं करेगा कोई मेरा हाथ थामने के लिए तयर नहीं होगा ऐसा न कहो बेटी, मत बदल जाता है, आलाद बदल जाते हैं, फिर आइस्ता आइस्ता दुनिया साथ भूलता थी, दुनिया भूल सकते है बाबा, लेकिन चुल कुछ भी हुआ, वो मैं नहीं भूल सकती, तुमने मा को मरते हुए नहीं देखा, बच्छों के खूल से जमी ला मैं को और देखा हुआ, अचै कुछ ऑबाशी ही, मुझे खत्रम से आपकी, मुझे नहीं नहीं आई, मैं नहीं सौ नहीं सकी कौल रातरात पर मुझे मा का खायलाता है, वासू बच्छों की आती है वह हमें बचा लो दीदिए, वह हमें बचा लो मैं उन्हें नहीं बचा सकी, लेकिन उन जारिमों का मार कर उनके आत्मों को शांती जरूर पहुचाँगे जरूर पहुचाँगे तेजर, अब लोग नीचे उतर कर घोड़े पीछे बंदो आव मेरे साथ आवाज पिकाली तो गोली हलक के पार उकार भूबा धरम पाल किदर है वो तो विलोग बावों को हॉस्पिटल से यह नी शहर गए हुए नंदनी बिटिया, अपने कमरे में है सो रहे हैं तेजरी किस कमरे में है उदार है तेजर, तुम दो आदनियों के साथ यहां रहो, कोई अंदर ना आने पाए तेजर, तेजर तेजर इतना रुपिया, यह ठाकू है यह कहीं का राजा? यह राजा नहीं बेटी डाकू है यह तमाम दौलत हमारे नाम से ठाकू रनबीर सिंग और दूसरे लोगों पर डाके डाल कर लूटी गई है और इस लूटी हुई डौलत पर जो के हमारे नाम से लूटी गई है, हमारा हक है तो जोरी खाली कर दो, और यह बंदू के समेट लो, जल्दी पर लूटी जल्दी मैं, बजाओ, छोर। झालो, छोर। वत्याओ, भाच्छाओ बजार का सांति ह engagement मा बहन की हिजदा करना नहीज सी कुट्व बंजारा के साथियों में पहली बार किसी ने ऐसी नीच अरकत की है और बंजारा किसी की बहिंत बेटी की इजदत लुटने वाले को जिन्दा नहीं छोड़ता बंजारा मुझे माफ कर दो मुझे सिंधा कभी ऐसा नहीं ओगा सिर्फ एक बार करतो पंजारा सिर्फ जालमों को लूरता है लेकिन किसी औरत की इजदत लुटते!' क्या तुझे माफ किया लेकिन आइंदा कभी ऐसी हर्कत करने की कोशिश खी तो सर से पैर तक तुझे खून में निला दूगा अरे आओ सर्जू ये नाइक शाफुर आये दूर्गा से मिलने कौन तुम क्या बात है सब चीक है ना चीक नहीं है दूर्गा बेहन हर्या की बेटी के बारे में बहुत बुरी ख़बर लाया हूँ कौन अंचु के बारे में क्यों हूँ उसकी हालत बहुत आखरी बार तुम से मिलना चाहती है आखरी बार लेकिन उसे हुआ क्या उसकी सुस्रार वालों ने उस पर मिट्नी कट्रेश चड़कर उसे मार डालने की कोशिश की क्या नेकिन क्यों अब एक तो उसकी शादी हुई है कहा है वो गाओं के अस्पताल में कुछी पल की महमान है बिचारी विर्प तुम आपी गौाओं चले जा और गे को वाहा सब थिक तो है तुम बाबा को बता थूरम्ग मिलने के लिए हौप आ टाल जा रही है कर से लेखान । टॉक्र साहिए प्छूर, हूंचूर जो भाल प्छूर, हूंचूर प्छूर दूर बन्हें दूर मौत मुझे ले जाने के लिए मेरे सामने खड़ी है नहीं अजू, नहीं अजू, दुगा दॉटर साम, दॉटर वो इसके पती को बलाने इसके सस्राल गए है यह कहीं नहीं जाएगा ऐसे बिकारियों की बेटियों का मर जाना ही अच्छा है जो शादी के चार जोड़े पोटली में बांद कर बिना देहें इसके खालिया चलियाती है यहां नहूसत मत पहलाओ रोना दोना बंद करो और चले जाओ यहां से दभा हो जाओ यह क्या कह रहे हैं किदार्नाजी आखिर वो आपकी पहू है वो एक बिकारी की बेटी थी जो खालियात नौकरानी की तरह हमारे घर में कुछ दिनों के लिए आई और फिर खुछ जलकर हस्टाज में पहुच गई हमारा उसे कोई वासा नहीं बाग जाए ऐसा मत कहिए किदार्नाजी भगवान से दर यह मुझ पर दिया कहीजिए बरना मेरे बेटी मर जाएगी मर जाएगी नहीं चाचा अंचू मर गई क्या नहीं बेटा ऐसा नहीं हो सकता भगवान इतना निर्दे नहीं हो सकता बेटा अभी तो उसकी शादी हुई थी यह यह वक्त उसके मरने का नहीं था दुरगा यह वक्त उसके मरने का नहीं था इन देज के लाची कुतों ने उसे वक्स से मेरी अंजु को वक्स से पहले मार दिया उसके सर पे इज़त का पल्लू डालने की बजाए उसके शरीप पर कफन डाल दिया उसे कफन में ढख दिया बेशा क्यों लाला अरिया ठीक है रहे नहीं नहीं मुझे कुछ मालूम नहीं मैं इस बारे कुछी नहीं जानता तुम सब कुछ जानते हो लाला तुम खुब सुगान से अपने जुरूम का एकपाल करोगे इस आदमी को देखती हो जिसने जिन्देगी भर की कमाई अपनी बेटी को देश में देदी यहां तक की अपनी जिमीन भी गिर्वी रखती है वो जिमीन जो किसान की मा होती है मगर तुम लाल्चियों का उससे भी पेट नहीं बरा किसी और की बेटी को फसाने के लिए तुम लोगों ने इसकी बेटी को आख से चलाकर मार ढाला कि जब चाहिए उस बेजुबान को ब्या कर लिया आए और घर में नौकरान की तरह काम करवा ले और फिर जब देश का लालच हुआ तो उसे जलाकर मार ढाला और बेटी की दूसरे जगा शाधी करवा दे बताओ, तुम दोनों में से कौन अंजु की मौत का दिम्हेतार है, बोलो अंजु मेरे सहल ही नहीं, मेरे बेहन भी थी और मेरे बेहन का खून करने वाले को मैं जिन्दा नहीं चुड़ूगी किसने मर अंजु को मुझे कुछ नहीं मालू, पिता जी, अंजु को दहेद न लाने की वज़े से परिशान किया करते थे और तुमने जो लाला छेतरमल की बेटी से शाधी की बात पकी कर ली थी वो मगर अंजु पे तेल तो आप नहीं डाला था आप तो तूने लगाई थी ना हरिया, चाचा तुम्हारी बेटी के कात्र तुम्हारे सामने खड़े है चलाओ, गोले लेलो इनते अपने बेटी के खून का पतला सोचते क्यो हो, चाचा अगर आज इन सापों को नहीं मारोगे तो कल ये दूसरी घरीब लड़कियों को जला कर मार डालेंगे इसलिए अपनी बेटी का और दूसरे हजारों बेटियों पर होने वाले जुल्म को खत्म करने की शुर्वा तुमको ही करनी पड़ेगी चलाओ, गोले और मार्ड़ इन सापों को झालाओ, गोले गाँवालो, एक बात कान खोल कर सुन लो, ये बाप बेटे की मौत एक चुनोती हैं उन लोग के लिए जो दहश की भूके हैं आज के बाद मेरे इलाके में किसी ने दहश दिया या किसी ने दहश लिया या किसी ने दहश के लिए बहु को परिशान किया तो मैं आंजु की मौत की कसम खाकर कहती हूँ, उसका भी वही आंजाम होगा, जो इन दोनों का हुआ है, चलो चाचा अरे तेज्या, तुम थुबा से कहा चले गए था? आज मेरी बहन की शादी है ठाकुर, उसी की तैयारी में लगावा था कमाल है तुम्हारी बहन की शादी और हमें बताया तक नहीं, मालूम तो मुझे भी नहीं था, कल रात जब गाव गया तो पता चला, ठाकुर मैं आपको शादी का निमंतरन दिने आया हूँ ठेजा, अब तो हम शादियों में सिर्फ ढाका डालने के लाइक रह गए हैं, निमंतरन पाकर मेहमान बनने के लाइक नहीं रहे, हमारी तरफ से अपनी बहन को आशीरवाद देना नहीं ठाकुर, हमारे परिवार में कोई बुजूर्ग नहीं है जो कन्यादान कर सके, ये काम तो आप ही को करना होगा, अगर आपने इंकार किया, तो मैं समझूंगा मेरी उस दिन वाली गल्ती को, अभी तक आपने माफ नहीं किया नहीं तेजा, हम घुने लोग नहीं है जो पुरानी बातों को दिल में रख लेते हैं, जिस तरह गोड़ा दवा कर बद्दूप से गोली बहाद निकाल देते हैं, उसी तरह गल्ती मानने वाले के सर पर हाथ फेर कर, हम पुरानी बातों को दिल से निकाल देते हैं, तो आप काफी दूर है तुम्हारा काँ आये इदर ये परातियों के स्वागत की पूरी तैयारियां कर लिए बस शादी की सब तैयारी हो जाए वैसे तेजा जिस लड़के से तुम्हारी बहन की शादी हो रही है क्या करता है स्कूल में मास्टर है तेजा क्या बात ते आरा काँ खाली पड़ा है मैं इस वक्त पॉलीज के घरे में हो हम जहें ते तो इसी वक्त में ख़त कर सकते हैं लेकिन हम तुम्हें जीने का एक माखा और देते हैं अपने आपको पुरीज के हवाले कर दो शबश अब लिजाओ और मुझी सब नही नाम दो हाथ हाथ जजाथ झाल यह जद झाल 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 जाल झाल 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 दिवेला! क्षब perhaps. हुआ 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 है हुआ है भाल कर दो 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 उसने आखिर उसने दोखा दे दिया ना तू यहां कैसे पहुच गई मैं जानती थी कि तेजा जरूर दोखा देगा इसलिए थोड़ी देर बाद सबको लेकर यहां निकल पड़ी मैं लुर्गा लगता है पुलिस फिर इस तरफ आ रही है तू बाग जा यहां से बाग जा मैं किस हालत में छोड़कर बाबा मेरा सारा जिसन छली हो चुगा है अब मेरा बजना मुश्किल है पेटी राइफल बज़ते थे मैं पुलिस को रोकता हूं तू भाग जा अपनी बाबा को छोड़कर में कहां भाग जाओं मेरा दुनिया में बहें को अगर मर नहीं है तो तुनassy अपनी अगोंसाぎ में सबको मरते हुए दिखाए अब में तुम्हे नहीं देख सकती बाबा बाबा, अगर तुम्हे कुछ हो गया, तुम्हे कुछ हो गया में सारे दुनिया काग लगा दूगी, सबको मालता दूगी नहीए बाबा पारी बिलाए बाबा जल्दे सिवाईची को बिलाए जल्दे नहीं दुर्गा अब किसी बाइट को बलाने की जरूरत नहीं दुर्दे के जंगर साथ से फाकी रह गई है नहीं बाबा नहीं रो नहीं बैटी तू तो बहादूर है बहादूर तो दर्द के सैलाब पी जाते हैं और फिर मैं तो अपनों के पास आ रहा हूं तेरी मा मेरा इंतिजार कर रही है तेरे भाई बहें मेरी राह दे रहे हैं नहीं बाबा पेटी मैं तेरे लिए कोई एंडालत जाइदा छोड़कर नहीं जा रहा हूं हाँ एक तुश्मन छोड़कर जा रहा हूं इस उम्मीद पर के तू उसे अखुष की जुलम को खत्त करने की करेगी न बेटी हाँ जरूर करूंगी बाबा जरूर करूंगी जीती रहो बेटी आज आज मैं बहुत खुश हूँ मैं अपने पीछे एक बेबस अलाजार बेटी छोड़कर नहीं जा रहा हूं जा बाजों और वफादारों के पीज एक एक सेर नी छोड़कर जा रहा हूं सेर नी पगवाल तेरी रख रख जय जँ एक बाब जाब 好 बाब इना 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 मेरे बाबा मरे ने उन्ही दोखी से मारा गया है अपने साध्यों के साथ इत्ना दोगा किया निस हरामचादे को जिन्दा नहीं छूड़ूगी हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ हुआ है हुआ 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 है हुआ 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 है हुआ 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 हु में लगी तली खुक्र बंगे महतने लगी मुक्साम यहां से जा कितनी जल्दी भी क्या है ते जा मुझे भत बारो दुर्गा मर्तों तो उसी बद्या था जब तुने बाबा को दोखे से मरवा दया था आज तर सिर्फ तेरा क्रिया करने आए हूँ मुझे भाफ करतो दुर्गा मुझे भाफ करतो माफ तो तुझे अब बाबा करेंगे, ऊपर जा कर गोली मत चलाना, दुर्गा, दुर्गा गोली मत चलाना, दुर्गा गोली मत चलाना उठाओ इसको तेक लाशको और ले चलो कि अवड़ करेंगे, कि अवड़ ऑढ रखना कि अवड़ो हो और अवड़ों कि अवड़ों कि अवड़ों कि अवड़। कौन हो तुम लोग यह लाश किसकी देजा कि देजा कि दुरका यह तो तुम्हारा साथी था तुमने इससे क्यों माड़ा ला इसने विश्वास का खून किया मैंने इसका खून किया और जानते हो इसकी लाश मैंने तुमारे दर्वाजे पर क्यों फेंगी क्योंकि तुमने इस कुत्ते के साथ मिलकर मेरे बाबा को मारा और फिर तुमारा और मेरा पुराना हिसापी तो बागी है इंस्पेक्टर तुमने भी कानून की वर्दी पहन के कानून का बहुत खून किया और मुझ बेगुना को डाको बनाने में तुमारा भी बहुत बड़ा हकता इसलिए तुमारे सीने पर गोली का मेडल लगाने आएगी नहीं हाँ मेरे हाथो में बंदुग तुमने ही दी ती अब इसकी गोलिया भी तुम्हें ही कानी पड़ी कि अ था्प दोल खुमारा थुमनो सील करा जुमने तुमने 1613ळ कि उनियों कियों जुम भी झाप खुम्हें बंदुआु जुमना पहाँ कि अपले चाने 12 Spring कि उुमारे हम ठाले कि मेरे बंदुमन प्रू में झारेवa़ी कि खेट धरमपाल के हैं जी माईगा आज के बाद किसी ने धरमपाल के खेतों में काम किया तो मैं उसे जिन्दा नहीं छोड़ो कि भागो यहां कि खेटों में खेटों में खेटी नहीं कर सकते हमारे खालियां चला जिया गए हमारे कोदा लूट लूट लिए गए हमारी हमेरी लूट गए लेकिन आपका डिपार्टम्ट कानवरुट ऊसके बैठ रहा हुआ है अपने दिल से ख्याल निकाल दीजए विनोस साहब पुलीस अपने कानों में रूट ठुसे हुए बलकि जिस आसानी के साथ कानों से रूणी निकाली जाती है उसी आसानी के साथ हम जुर्म की तुन्या है छुपे हुग मुझरों को बहुत जल्द पास निकालाएंगे पाल भी पंजारा के नाम पर कौन लूट मार करता रहा है मेरा ख्याल है विनोद पाल साहब आप इन बातों का जवाब बहुत अच्छी तरह दे सकते हैं आप क्या कह रहा है मेरी तो कुछ समझ में नहीं आरा जवाब देना तो दूर की बात है देखे, मैं बहुत सीधा साला आदमी हूँ, मुझे शब्दों के चक्रवी में फसानी की कोशिश मत कीजिए मिना नाम धरमपाल सिंग है, मैं सिर्फ धरम को पालता हूँ, बाके हर बात को दिमाग से निकाल देता हूँ मगर एक बात है, जो दिमाग से निकल ने री, कांटे की तरह चुपती ही चली जा रही है, आप जरह उस पे रोशन डालेंगे फर्माईए, ये दुर्गा अब तक क्यों ने गिरिफतार कीगी, जबके डाकू को गिरिफतार करने वारी खास स्टोली यहां मुझूद है, एंटी डिकाइट इनिट, इमान पर आतर के धरम को टटूल के जवाब दीजिएगा अच्छा, आप अपने धरम को टटूल कर बताईए, क्या वज़ए है, बताओं, जी, आप खुद नहीं चाहते कि दुर्गा के रिफतार हो, आपके और दुर्गा के तालुका के बारे मैंने सुना था, लिके मिरे धरम के कान ने बरदाश नहीं किया उसको, लेकर मुझे य अच्छा के वर्दी पहनी हुई है, और इस वर्दी का दामन साफ हरने के लिए मैं अपना खून तक महा सकता हूँ, दुर्गा को ग्रफतार करना मेरा फर्ज है, और मैं उसे ग्रफतार करके रहा हूँ, भीत बात और सुन्ले धरम पार, जेस दिन मुझे तुम लोगे खला पूल अग्राम, यह सर, उम फॉरल हजामतलाद को लेके मेरे घर आजाओ, जी, नहीं, नहीं, हमारे मिलने का अपसवाल ही पैदा नहीं होता, क्यूंकि वो एक पोलिस अफसर है, और में एक बागी, पोलिस के नजरों में डाकों की सर्तार, उसके कंदों पर हमारे साथियों कातम करने की जिविद्धारी है, और मेरे कंदों पर उनकी रक्षा करने की, हम तो ने जिंदगी की तो अलग-अलग ऐसे रास्तों पर चल रहे हैं, जो किसी भी मोड पर नहीं मिल सकती, ऐसा मत कहो दुर्गा, नजाने इस मुलाकास से जिंदगी को कौन सा नया रास्ता मिल जाये, राजु बहुत अच्छा लड़का है, मेरी आखों को अच्छे बुरे की आसानी से पैचान हो जाती है, क्योंकि मेरा उस तो लोगों की डाली पर होता है, मगर मेरी आखे उनकी चेहरों पर होती है, जिंदगी भर हजामत की है, लोगों के चेहरे पढ़े हैं, मैं इस सीधी साथी लड़की दुरकां भी मर चुकी है, और ये दुरका अब बागियों के सरदार है, जो किसी भी और हालत में अपनी साथीों के जिन्द़िक खतरा मूल नहीं ले सकती, कभी नहीं ले सकती कि दूर्गा उससे तुम्हारे साथियों से कोई मतलब नहीं है वह सिर्फ तुमसे अकेले में मिलना चाहता है वह बिल्कुल नहाता offenses और अगर तुम चाहो तो तुम्हारे साथि दूर रहकर तुम्हारी निग्रानी कर सकते है एक मुझा पर विश्वास करो दूर्गा मैं कर दोटु कर दो कहुँ है कि दूर्गाच कि इतने दिनों कर बाद कि तुम्हें इतने करीब से देखने का मौका मिला है मुझे ऐसे लगता है जैसे हम लोग बिलकुल करेब तो हैं लेकिन इस करेबे के पीच हज़ारों मील का फासला है तुर्गा ये फासला तो तुम नहीं पैदा किया है हम फिर एक दूसरे के हो सकते है ये दूरी हम दोनों के भीच हमेशा मेश्कला मिठ सकती है खतम हो सकती है अगर तुम अगर क्या अब ने आप और कानून के हवाले करता हूँ इस वक्त में किसे मिलना आई हूँ एक पोलिस अफसर से या उस राजो से जिसे में प्यार करते थी दोनों से दुर्गा नहीं दोनों एक साथ कभी आई नहीं सकते क्योंकि पोलिस अफसर को दुर्गा चाहिए उसके कानून के लिए और राजो को दुर्गा चाहिए उसके प्यार के लिए कानून और प्यार तो ऐसे तलवारे ही जो कभी एक मयान में आये नहीं सकती आ सकती है दुर्गा, मैं हूँ वो मिसाल जो कानून और मुहबत के तलवारों के अपने दिल की एक मयान में लेके खड़ा हूँ ना मैं कानून से गद्दारी कर रहा हूं और नहीं तुम से बलकि दोने को मिलाने के लिए कोई रास्ता निकलने कोशिश कर रहा हूं इस जनम में वो रास्ता निकलना ना मुम्किन है राज़ू मुम्किन है दुर्गा, मुम्किन है सब्सक्त तुम्हारी पहल के जुरूट है मन को दुआसी है, खुन खराबा एक दुआत्यार और आजा मेरे साथ काँ पासी के दक्ते पर नहीं दुर्गा नहीं कानून के दर्वाजे पर इंसाफ मांगने कानून के दर्वाजे से इंसाफ मिला होता तो ना दुर्गा के खांदार पर बाद हुआ होता और नाहीं मलब्पूर दुर्गा बंदों गुटा कर्ड़ा को बंदी तुम्हारे कानून के सामने मेरे मा और भाई बेहन को गतल कर दिया गया और तुम्हारा कानून तमोशे दिखत रह मैं जानता हूं तुम्हारे से बेंताहा जुल्म हुए हैं कुछ लोगों ने कानून की वर्दी पहन के कानून के साथ खाथधारी किये लेकिन अब ऐसा नहीं होगा दुर्गा मुझ को विश्वा सको, मैं तुम्हारे साथ हूँ तुम्हारे इंसाफ दिलाने के लिए मैं अपने वर्दी अपना सब कुछ अपने जिन्दगी दौपे लगा दूगा मुझे थोड़ा सबक दो क्यों मैंने कसम ख़ए थी जब तक धरामपाल और उसके भाई को कतम नहीं करते थी मैं चैन से नहीं बेठोंगी जिस दिन अपनी कसम पूरी कर लोंगी उस दिन खुद अपने आपको कानून के हवारे कर दोंगी नहीं दुर्गा नहीं दुर्गा सज़ाया कानून का काम है तुम्हारा नहीं नहीं रुम्हार वत्म है तुम्हार मैं तुम्हार नहीं लुम्हार थी नहीं ईये धिच्प यें उन रुम्हारских सर्णथ याजार छोल न tent लुम्हार कौन तो विनोद विनोद अजामतलाद यह लड़की कौन है यह लड़की नहीं यह तो पुछ रहा हूं वह पुछ रहा हूं वो तो पुतली है पुतली बाई यही समझ लीजे नाम तो अच्छा है अजामतलाद लेकिन देखने में कैसी है सरकार जवाब नहीं है आँख बंद करके देखिए तो उससे हसीन लड़की नहीं देखेगी दुनिया में साबुन लगा के आग बंद करके मतलब यह सरकार के लड़की भरपूर जवान है खुबसूरत है मिल्कुल ताज महल की तरह मगर आपको रंग मतलब है आपको तो ढंग से मतलब है अंग से मतलब है अरे वो सब तो सब ठीक है लेकिन मुझ्रा मुझ्रा करेगी ना मुझ्रे तक पहुचाना मेरा काम है अध्य हुज्व की बात उनेव सब कुछaci है बस एक काम करते है कौन सा 아 आज शाम को बड़े भीया बाहर जा रहे हैं तू बस उस लड़की को आज ही रात को मेरे फाम होस पर लेया वाह सरकार क्या जगा चुनी है क्या रात चुनी है आज की रात आपकी रात आखरी रात तुम्हारे इश्क के अंदाज से वाकिफ है हम लेकिन हमारे घुस्न कातिल की भी है शहरत जमाने में तुम्हारे सामने हम है हमारे सामने तुम है जरा देखे तो कितना जोर है किसके निशाने में मुश्क है मुश्क बचाना मेरा तीरे नजर का निशाना मुश्क है मुश्क बचाना मेरा तीरे नजर का निशाना आज देखेगा सारा जमाना मेरा तीरे नजर का निशाना यहे चीजे नजर का निशाना मुश्क, मुश्क, मुश्क हुआ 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 है जवा जिसम किजली खुली सुल्फ सावन संभलना नजसली जवानी की नागन रात डलने दो दोर जलने दो दोर जलने दो मेरी नशीली आदाओ का सब करते का दिवाना ये है ये है ये है तीवे नजर का निशाना हर मुश्किल है मुश्किल बचाना मेरा तीवे नजर का निशाना ये है तीवे नजर का निशाना ये है तीवे न्यर का जड़ते है ये तीवे निशाना निशाना राईजाओं से मारो, खारों से मारो, जपारों से मारो जाने में फिल हो, भुसने काहिज हो, ऱासा नहीं आजी चलवों से मेरे जान बचा कर जाना ये है ये है ये है दीवे नजर का निशाना मुश्किल है मुश्किल बचाना मेरा दीवे नजर का निशाना ये है दीवे नजर का निशाना अकेले हो तुम भी, अकेले हैं हुम भी, इसी रात की आर्ज की घुमेशा मुला आज का आज मौका मिला है तुम्हारी हमें जुस्त जूती हमेशा तुम्हें क्या याद हो गया पुरानी याद हुमें इन्हें दिवारों दर में गुटी फर्याद हुमें जिसे लुटा है तुमने वही बरबाद हुमें वही बरबाद हुमें यहाद क्यूं आई हो में इरादा जान जाओ सितन के खुम्र कमें सितंगर जान जाओ सितंगर जान जाओ तुमारी मात हुमें मुझे पहचान जाओ मुझे पहचान जाओ मुझे पहचानी जाँ तुर्गा तुम? हाँ मैं क्या थे तुम्हे? यही वो जगह है जहां से मेरी बरबादी की कहानी शुरू हुई थी उस कहानी को शुरू तुम्हे क्या था और आज इसी जगह वो कहानी में खातम करने आई हूँ परक फिर इतना है उस दिन मैं मश्बूर थी और आज तुम मश्बूर हो दुर्गा, मैंने तो कुछ ने किया था मैं तो तुम पुलिस चिश्टे से चुड़ा के लाया था दरसल तो इंस्पेक्टर है न? वो इंस्पेक्टर अपने के के सजा भगुच चुका है मेरी बर्बादी में जिज जिसका हाथ था मैं वोन सबको खदूंकर डालूंगी हाज के बाद तेरे जैसा कोई कमी न किसी दुर्गा की तरफ आँख उटा कर नहीं देखेगा दुर्गा, दुर्गा मुझे माप कर दो मैं तुम्हारे हाथ चोड़ता हूँ वो दिन मैंने भी तुम्हारे सामने बहुत हाथ चोड़े थी लेकिन तुम सब बेड़ी, मेरा मज़ा कुड़ा रहे थी मेरी करीबी के दामन को नूच रहे थी मेरी इज़त से खेलने के कोशिश कर रहे थी दुर्गा, मैं वह शर्मिंदा हूँ मेरी शर्मिंदगी मेरे बाबा को वापस ला सकती है मेरी मा और चोड़ी चोड़ी भाइबन को लोटा सकती है नहीं, मुझे ये तिम बना दिया तुम लोगों नहीं हाथ में बंदों कुटाने पर मश्बूर कर दिया तुम लोगों नहीं और आप इस बंदों का सामना बे तुम लोगे करोगे तुम भाग कहा तक भागेगा मैंने तेरे हर रास्ते पर मौत के दिवार खड़ी कर दी है इतनी आसानी से नहीं मरने दूगी तेरे शरीर के एक एक से पर कील की तरह गोलिया ठोकूंगी तब कहीं जाकर तुझे मौत के हवाले करोगी नहीं दुर्गा नहीं तुव ऐसा नहीं कर सकती हो दुर्गा तुम तो मेरी बेहन के सवाल हो बेहन, बेहन और भाई की पवित्र रिष्टे को तू क्या जाने को दे, तू तो हो राक्षस है, जो अपने स्वात के लिए अपनी मा और बेहन को भी बेच सकता है, और ऐसे शैतन को मैं तो क्या, वो भगवान भी माफ नहीं कर सकता हूँ चाचा, ये कुटा तो मर गया, अब रहे गया इसका बड़ा भाई, धरमफाल से, बुर्जा और उसके साथ होगा किसी भी हालत में ग्रफटार करना बहुत सरूरी है, ये पिलिस डिपार्टमेंट के इसत का सवाल है, चारो तो में फैल जाओ, एक ठिकाने चान मारो, मगर किस ये त्रस बड़ा को ये अना संग कर दो कर दो कर दो कि भाग रहा था कि जागुर धरम बाल से भाग रहा था कि मेरे हाथ मौत से ज्यादा लंबे हैं या मौत नहीं पहुंच सकती मेरे हाथ पहुंच जाते हैं लगता है उपर वारे में तुम लोगों को ना अकल दी है ना दौलत दी है रोटी की जगा ठोकने खाने के लिए पैदा कर दिया है बता दौलगा का है नहीं बताएगा अच्छी बात है मेरे पैर भी लोगों की जबान खुलवाना अच्छी तरह जानते हैं क्या कुर्दरंपाल क्यों अपनी मौत का पता पूछ रहा है जिस दिन तेरा बुर्गा से सामना हो गया ना उस दिन तेरा वो हशर होगा कि नर्ख में तेरे मरे हुए भाई की आत्मा भी दर से काउफ उठेगी कौन कि इसका क्या हशर करेगा वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा मगर मैं तेरा वो हशर करूँगा कि तू अपनी आँखों से देखने नहीं पाएगा आए उठाएगा कि इस वफादार कुटे के चेरे से इसकी आँखें उतार लो खुलाब सिंग कि उठाएगा गएवाएगा भाएगार कि इसके भी बताक कि जाएगा वल झाल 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 झाल